है वो बुलिश ग्रीन कैंडल बनती है और ये होता है ओपन। तो ये ग्रीन कैंडल का ओपन होगा। तो देखिए इसका क्लोज अगर 100 है और इसका ओपन अगर 103 है तो बीच में ये क्या आया है? ये आया है गैप, और इस गैप को बोला जाता है प्रो गैप। कि जाओ बेटा घर में घुसे रहो, घर के बाहर मत निकलना, ऐसा कहा इन्होंने। बुल्स आए और तुम्हारे घर के बाहर आके कह रहे हैं कि घर के अंदर रहना, घर से बाहर निकलने की जरूरत मत करना। नमस्कार दोस्तों, मैं bharat jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। candlesticks के ऊपर एक सीरीज हम चला रखे हैं और लास्ट तीन हफ्तों से हम candlesticks को लेवल बाय लेवल समझ रहे हैं। तो पहले हम लोगों ने बिगनर लेवल की बात करी थी, फिर हम लोगों ने एडवांस लेवल की बात करी थी, फिर हम लोगों ने एक्सपर्ट लेवल की बात करी थी और आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं मास्टरी लेवल। तो अब यहां से कैंडलस्टिक का गेम जो है आपके लिए पूरा बदल जाएगा और आप इस एपिसोड में और आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में, क्योंकि मास्टरी लेवल है तो थोड़ा एपिसोड बड़ा होगा, थोड़ी चीज़ें बड़ी होंगी, तो आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में और इस एपिसोड में हम कैंडलस्टिक की मास्टरी की बात करेंगे, कैंडलस्टिक की नेक्स्ट लेवल की बात करेंगे और कुछ ऐसी चीज़ें देखेंगे, कुछ ऐसी टैक्टिक्स हम समझेंगे जो शायद आपने ना पहले कभी सुनी होगी या ना कभी पहले देखी होगी, और देखी भी होगी तो इस एंगल से और इस नज़रिए से नहीं देखी होगी, मेरे चश्मे से नहीं देखी होगी, आपने अपने चश्मे से या अपने नज़र से देखी होगी। तो बिना किसी विलंब के जल्दी से चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ और बात करते हैं candlestick Mastery की। खुश हो जाइए, कैंडलस्टिक में मास्टर बनने वाले हैं अब आज। जब भी हम कैंडलस्टिक की बात करते हैं ना, तो हम जनरली कैंडल पैटर्न्स के बारे में बात करते हैं, हैमर के बारे में बात करते हैं, शूटिंग स्टार, मॉर्निंग स्टार, ये सब के बारे में बात करते हैं। लेकिन जनरली हम एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को मिस कर जाते हैं जो कि है गैप्स। और जब हम गैप की बात करते हैं तो कैंडलस्टिक से एक बहुत हाई लेवल और एक बहुत एडवांस तरह का गैप रिकॉग्नाइज हम कर सकते हैं, जिसे हम प्रो गैप बोलते हैं। अब सर आप पूछोगे कि ये प्रो गैप क्या होता है? अभी तक तो हम लोगों ने सिर्फ गैप के बारे में सुना था, अब क्या ये जो गैप होता है ये भी क्या प्रो और रुकी गैप होता है? यस, प्रो गैप की फीचर्स अलग होते हैं, प्रो गैप को पहचानने का तरीका अलग होता है और कैंडलस्टिक के मदद से आप प्रो गैप को पहचान सकते हैं और प्रो गैप को ट्रेड भी कर सकते हैं। तो पहले हम ये देखते हैं कि प्रो गैप क्या होता है और नोविस गैप क्या होता है। तो ये दोनों चीज, प्रो गैप यानी कि pro traders उस गैप को पहचानते हैं और उस गैप का फायदा उठा सकते हैं। और नोविस गैप की अगर हम बात करें तो नॉर्मली जहां पर आप कोई भी technical analysis की किताब में पढ़ोगे या कहीं पर भी आ, कोई भी आ, जो नौसिखिया होते हैं, जिसे मैं नैपी में भी हैप्पी एनालिस्ट बोलता हूं, नैपी होती है ना बच्चों की नैपी पहनी जाती है, तो नैपी में भी हैप्पी एनालिस्ट जो होते हैं वो जनरली ये नोविस गैप के बारे में बात करते हैं। तो ये नोविस गैप क्या होता है, देखिए ध्यान से समझिएगा और इस चीज को आप समझोगे ना उसके बाद आपको समझ में आने लगेगा कि यस आज तक हो सकता है ये एक कड़ी थी जो आप मिस कर रहे थे। तो प्राइस गैप देखिए, which arise following a directional move in the market. ऐसा प्राइस गैप जो एक डायरेक्शनल मूव होने के बाद अराइज हो रहा है, राइट, उसको हम नोविस गैप बोलते हैं। इसका मतलब कि market ऐसे ऊपर जा रही है और यहां पर ऊपर में जाकर market ने एक गैप अप दे दिया, यहां पर ये गैप अप market ने दे दिया। तो ये जो गैप अप होता है इसको नोविस गैप बोलते हैं। और जनरली आपने जब गैप के बारे में पढ़ा होगा ना कि गैप अप हो जाए तो इसका मतलब बहुत ज्यादा डिमांड आ गई, बहुत ज्यादा पावर आ गया, यहां से प्राइस जो है ऊपर की तरफ जाएगी, गैप, गैप लेके लोग एक्साइटेड हो जाते हैं, गैप अप गैप अप। लेकिन अगर ये गैप, राइट, एक, एक एडवांस प्राइस एडवांस के बाद अगर ये गैप आए तो उसे नोविस गैप बोलते हैं। और ये कंटिन्यूएशन नहीं, ये एक इंपेंडिंग रिवर्सल साइन करता है कि इसके बाद मोस्ट प्रोबेबली प्राइस जो है यहां से करेक्ट कर जाएगी। So this is a very dangerous gap, ये नोविस गैप है। बच्चों का, बच्चे ना, बच्चे इस गैप पे खुश हो जाते हैं। तो जैसे चॉकलेट देख के छोटे-छोटे बच्चे खुश हो जाते हैं ना, टॉफी देख के छोटे-छोटे बच्चे खुश हो जाते हैं, वैसे ही ये जो नैपी में भी हैप्पी जो, जो एनालिस्ट है ना, ये गैप देख कर चिल्लाना शुरू करेंगे, मारेंगे ट्विटर पे एक से एक ट्वीट्स की गैप अप ये वो। ये जनरली फंसाया जाता है। This is called novice gap. Generally जो लेट बायर्स होते हैं, जो लिक्विडिटी ट्रैप जिसे बोला जाता है, उसमें लोग फंस जाते हैं। प्रो गैप क्या होता है? Now this is where the real game is, right. Pro gap क्या होता है? प्रो गैप कब होता है कि एक डायरेक्शनल trend इमर्ज होता है और यहां पर इस डायरेक्शन में ऐसे एक गैप आया ये, और यहां पर एक दूसरा गैप आ गया। तो ये जो गैप है फ्रेंड्स, ये मोस्ट प्रोबेबली आपको दिखता नहीं है, ये नॉर्मल जैसा दिखाई देगा, लेकिन होता गैप है। अब कैसे समझिए, ये एक कैंडल है और ये एक रेड कैंडल है। ध्यान से समझिएगा, बहुत मजेदार चीज है ये। ये रेड कैंडल है तो रेड कैंडल का क्लोज कहां होगा? यहां होगा। अब नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे यहां पर एक बुलिश ग्रीन कैंडल बनती है, मतलब कि नेक्स्ट डे बाइंग आ जाती है। ये जो है वो बुलिश ग्रीन कैंडल बनती है और ये होता है ओपन। तो ये ग्रीन कैंडल का ओपन होगा। तो देखिए इसका क्लोज अगर 100 है और इसका ओपन अगर 103 है, तो बीच में ये क्या आया है? ये आया है गैप, और इस गैप को बोला जाता है प्रो गैप। और ये गैप जो होता है वो जनरली एक स्ट्रॉन्ग प्राइस रिवर्सल माना जाता है ऊपर की तरफ। ये प्रो, ये जनरली आप देखोगे ना, ऐसे आपको ओवर सरफेस लेवल पे आपको गैप नहीं दिखेगा। भाई ऐसा जो गैप होता है, ये कोई ऐसा अगर गैप डाउन हो तो नॉर्मल लोगों को ये गैप आराम से दिख जाता है, लेकिन ये वाला जो होता है इसे प्रो गैप बोला जाता है। ये सरफेस लेवल पे आपको गैप नहीं दिखाई देगा। ये जो गैप है ये प्रोज पहचानते हैं, उनको समझ में, जिनको प्राइस की बहुत बारीकी से नॉलेज होती है कि हाँ भाई यहाँ तो क्लोज हुआ है 100 पे और दूसरे दिन ओपन हुआ है 103 पे, तो नीचे तो भैया 3 रुपए का गैप तो मुझे दिख गया, तो इसका मतलब गैप अप हुआ है। This is a pro gap. और आप यहां पर सोचो कि ये जो छोटा सा गैप जो हमें दिखाई दे रहा है, ये एक पूरे trend को चेंज करने की हिम्मत रख सकता है, पूरे चेंज, पूरे trend को चेंज करने की हिम्मत रख सकता है। ये गैप जो सबको दिखता है, ये जो गैप है, ये जो सबको दिखता है वो market में कभी नहीं बिकता है, right. Market never buys something which everybody sees. तो समझिए एक ऐसा पैटर्न जो सब देख रहे हैं, सब उसकी चर्चा कर रहे हैं, एक ऐसा स्टॉक जो सब देख रहे हैं, सब उसकी चर्चा कर रहे हैं कि यहां से धमाका होगा, यहां से ऊपर जाएगा, और आप देखो वो स्टॉक कभी मूव करता ही नहीं है। या ऐसा कोई गुड न्यूज, पॉजिटिव न्यूज जिस जो सबको पता चल गई है और अपने सोचते हैं कि दूसरे दिन market खुलेगा तो ये स्टॉक एकदम रॉकेट की तरह ऊपर जाएगा, देखिएगा वहां पर रिएक्शन होता ही नहीं है, कभी-कभी तो वो उल्टा पड़ जाता है। तो क्योंकि वो सबको पता है तो market कभी भी आपके या नॉर्मली क्राउड के एंटिसिपेशन पे काम नहीं करता। market का अपना ही अलग गेम, market का एक अपना ही अलग थॉट प्रोसेस और एक सोच होती है। तो ये प्रो गैप है जो सबको नहीं दिखेगा, राइट। अभी नॉर्मल अगर आप देखोगे तो आपको ये कैंडल दिखेगा, आप इस पे गैप को एनालाइज ही नहीं कर पाओगे। तो ये प्रो गैप होता है और इसमें market काम करता है क्योंकि सबको नहीं दिख रहा है, सिर्फ प्रो को दिख रहा है। जो आज से आप हो गए हो, ये वीडियो देखने के बाद आप प्रो हो गए हो, अपने नाम के नीचे लिख लीजिए A B C mister pro, right. तो आप प्रो हो गए हो। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए ये है नोवाइस गैप। अब प्राइस बहुत स्ट्रांग मूव के बाद, प्राइस बहुत स्ट्रांग मूव के बाद गैप अप देती है, प्राइस बहुत स्ट्रांग मूव के बाद गैप अप देती है। और जनरली हम क्या एज्यूम करते हैं कि क्योंकि यहां पर गैप अप हुआ है, हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि यहां पर बहुत स्ट्रांग बाइंग आई है, राइट, बड़ा गैप अप हुआ है। और जैसे मैंने आपको कहा कि जो बच्चे हैं, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, जो नादान हैं, जो, जो अभी भी, अ, वो जो निप्पल होता है ना, वो शक करते हैं, वो बच्चे इस गैप को देखकर कूदेंगे कि गैप आया, गैप आया, गैप आया, राइट। और फिर वो अपने सोशल मीडिया के हैंडल्स पे यूट्यूब वीडियो बनाएंगे कि ऐसा गैप आया है और कल भगवान इसको रॉकेट बना के ये ब्रह्मास्त्र है, वैसे वैसे कुछ बनाएंगे। लेकिन एक्चुअली हुआ क्या, देखिए ये था नोवाइस गैप और ये यहाँ पर ट्रैप करने के लिए बनाया गया था। तो इस तरह का गैप जो होता है वो नोवाइस गैप होता है। लेकिन यहाँ देखिए मजा यहाँ है, यहाँ एक्चुअली हुआ क्या, ये प्रो गैप है जो कि आपको दिख रहा नहीं है, राइट। लेकिन अगर आप इसमें थोड़ी सी अपनी कैलकुलेशन की शक्ति लगाओ तब आपको समझ में आएगा कि भैया देखो ये जो था ये क्लोज का लेवल था और इसकी ओपन जो है वो यहाँ हुई थी, तो ये बीच में क्या हुआ, ये बीच में हुआ गैप, और इस गैप को प्रो गैप बोला जाता है। प्रो गैप मतलब कि हर किसी के खोज की बात नहीं है, हर किसी को ये बारीकियां नहीं बत-, नहीं, नहीं समझ में आती है। देखिए फ्रेंड्स, मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आपको stock market में सक्सेस, सक्सेसफुली ट्रेड करना है, अगर आपको stock market में सक्सेसफुली पैसे कमाने हैं, तो एक चीज ध्यान रखिएगा, सीखने से कभी भी पीछे मत हटिएगा, कभी भी पीछे मत हटिएगा। हमारे पास लोगों के फोन आते हैं, हमारे पास लोगों के मैसेज आते हैं, व्हाट्सएप आते हैं कि सर 5 लाख का नुकसान हो गया, सर 10 लाख का नुकसान हो गया, सर 8 लाख का नुकसान हो गया। और हम उनको यही बोलते हैं कि आप उससे अगर आपने 10 लाख रुपए नुकसान किए हैं तो आप इसका 1/10 फीस देकर हमसे सीख सकते हैं और हम बहुत डीप में आपको एनालिसिस सिखाएंगे। लेकिन क्या होता है ना कि हम लोग ये सोचते हैं ना कि हम तो महा, हम तो खुद ही स्वयंभू हैं, हम खुद ही बहुत समझदार हैं और हमें सीखने की कोई जरूरत नहीं है। तो ऐसा 10-10 लाख रुपए ना आप market को रोज पे करोगे, हर बार पे करोगे, मेहनत करके कमाओगे, लाके market में फूकोगे, मेहनत करके कमाओगे, लाके market में फूक दोगे। मैं ये नहीं कहता कि सीखने के बाद आपका लॉस होना बंद हो जाएगा, लेकिन जहां पर आप 10 खोते हो ना, 10 लाख खोते हो ना, उस वहां पर आप 10,000 खोगे, लॉस तो होगा और इससे आप सीखोगे, लेकिन क्या आप थोड़ा कम नुकसान खा रहे हो, राइट। और धीरे धीरे ये नुकसान बंद होगा और फिर आप प्रॉफिट की तरफ मुड़ोगे। इसीलिए सीखने से कभी मत चूकिए, चाहे नहीं तो आप कभी भी market में ट्रेड नहीं कर पाओगे फ्रेंड्स, कभी भी सक्सेसफुली ट्रेड नहीं कर पाओगे, कभी भी सक्सेसफुली पैसा नहीं कमा पाओगे। ये मैं आपको गारंटी लिख के दे सकता हूं, टैटू करा लो इसको आज, राइट। तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। तो ये होता है प्रो गैप। अब इसी प्रो गैप के बेसिस पे फ्रेंड्स candlestick पैटर्न बनते हैं, बात करते हैं। देखिए ये प्रो गैप आप ऐसे नॉर्मली जनरल लेवल पे देखोगे ना तो आपको ये, ये आपको गैप समझ में नहीं आएगा, आपको लगेगा ये नॉर्मल candlestick पैटर्न ही है, राइट। और ये आपको लगेगा जैसे कि बड़ा बहुत जन इसको बेल्ट होल्ड बोलेंगे या कुछ भी बोलेंगे, लेकिन है एक्चुअली प्रो गैप। देखिए हो क्या रहा है यहाँ पर, देखिए दोनों के बीच में गैप नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये क्लोज यहाँ हुआ और इसका ओपन यहाँ हुआ, तो ये हल्का सा गैप है सर, ये है प्रो गैप जो आपको बता रहा है कि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग डिमांड है, तो ये प्रो गैप है। तो ये प्रो गैप को ट्रेड करने के लिए कैंडलस्टिक में बहुत तरह के पैटर्न्स होते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप इसको समझिए, यहाँ पर प्रो और नोविस गैप दोनों साथ साथ में आपको दिखाई देंगे। अब यहाँ पर देखिए स्ट्रॉन्ग मूवमेंट था, उसके बाद ये देखिए यहाँ पर ये गैप हुआ, ये गैप सबको दिख जाएगा क्योंकि बड़ा गैप है, प्रोमिनेंट गैप है और आराम से आपको दिखाई दे रहा है, तो ये नोविस गैप। लेकिन यहाँ पर देखिए दूसरी दिन क्या हुआ, दूसरा दिन यहाँ कैसे बेरिश प्रो गैप बना, देखिए इसका, इसका क्लोज कहाँ हुआ, ये वाले कैंडल का, ये वाले कैंडल का क्लोज ये है, इधर में है, और ये दूसरे वाले कैंडल का ओपन कहाँ हुआ, यहाँ हुआ। ये देखिए दूसरे वाले कैंडल का ओपन यहाँ हुआ, इसका क्लोज यहाँ हुआ। अब इसके बीच में, इसके ओपन और इसके क्लोज के बीच में ये जो थोड़ा सा जो हवा रह गई है ना, जो वैक्यूम रह गई है, इसी को प्रो गैप बोला जाता है। This is called pro gap. यही होता है प्रो गैप। और इसके बाद देखिए मूवमेंट, तो पहले नोविस गैप फंसा दिया, और आप क्या है कि नोविस गैप में अगर एंट्री कर जाते हो तो आप इस कैंडल पे या इस कैंडल पे निकल जाओगे। फिर यहाँ पर इस गैप को देखकर जो pro traders हैं वो सक्रिय हो जाएँगे, एक्टिव हो जाएँगे, और फिर वो अपना यहाँ पर ट्रेड लेंगे, क्योंकि उनको पता है कि नोविस गैप आ गया तो वो रेडी हो जाते हैं शॉर्ट मारने के लिए। फिर प्रो गैप जब आ जाता है तो उनका तो हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट हो जाता है कि यहाँ पर जो मार्केट है यहाँ से नीचे जाएगी। और भी बहुत चीजें देखने पड़ती हैं, लेकिन सिर्फ यहाँ पर जो प्राइस एक्शन के बेसिस पे मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर आपको प्रो गैप दिखाई देगा and then market starts to move down. तो ये होता है प्रो गैप और नोविस गैप। तो इस प्रो गैप और नोविस गैप को पहचानने के लिए कैंडल स्टिक के पैटर्न, कैंडल स्टिक को उस हिसाब से पैटर्न्स में डिवाइड कर दिया गया है। देखिए कितनी एडवांस स्टडी है कैंडल स्टिक, राइट। आपको प्रो गैप के बारे में भी बता रही है। तो जापानीज जो कैंडल स्टिक होती है वो इस हद तक, इस लेवल तक है कि trading की हर एक चीज को वो आपको बताती है, प्राइस एक्शन से रिलेटेड हर एक चीज को आपको बताती है। तो यहाँ पर देखिए तीन तरह के कैंडल पैटर्न है जो कि प्रो गैप को डिनोट करते हैं, जो कि आपको प्रो गैप के बारे में बताते हैं, कि जो आपको ये बताते हैं कि प्रो गैप ऐसा हो सकता है। तो पहला पैटर्न होता है बुल सैश पैटर्न। अब बुल सैश पैटर्न में देखिए इसकी क्लोजिंग यहाँ पर है इस कैंडल की, इस कैंडल की ओपनिंग यहाँ पर है, ये यहाँ पर क्या हुआ, प्रो गैप, ये जो है प्रो गैप है। दूसरा है सेपरेटिंग लाइन। अब सेपरेटिंग लाइन क्या है भाई, देखिए इसकी क्लोजिंग यहाँ पर है, ये कैंडल यहाँ क्लोज हुआ और ये कैंडल यहाँ ओपन हुआ। अब देखिए इतना बड़ा, ये क्या है, सेपरेटिंग लाइन। गैप है कि नहीं है, this is called pro gap. और आप ऐसे दूर से देखोगे ना, ऐसे कैंडलस्टिक को अगर दूर से देखोगे तो आपको गैप समझ में नहीं आएगा, क्योंकि कैंडलस्टिक ऐसा, ये ऐसा बन जाएगा कि आपको लगेगा ही नहीं गैप है, लेकिन एक्चुअल में जब आप ओपन क्लोज को मिलाओगे तब आपको गैप समझ में आएगा। और तीसरा है किकर। भाई इसके ऊपर तो हम लोगों ने एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, this is most powerful pattern, right. तो किकर में क्या है, देखिए ये यहाँ क्लोज हुआ, और यहां देखिए ओपन कहां हुआ, दूसरे दिन ओपन हुआ, ये दूसरे कैंडल के हाई के ऊपर भी ओपन हो गया। ये देखिए, तो भाई ये प्रो गैप तो है, ये प्रो गैप तो है, साथ साथ में ये नॉर्मल विंडो भी है, नॉर्मल विंडो भी है, window, candlestick window. First episode जाके देखिए हमारा, वहां पर हम लोगों ने विंडो को बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। तो ये नॉर्मल विंडो भी है, प्रो गैप के साथ साथ नॉर्मल विंडो, इसमें है डबल पावर, राइट। ये है बाहुबली, बाहुबली कैंडल है। तो ये है तीनों तरह के कैंडलस्टिक जो कि प्रो गैप के बारे में आपको एनलाइटन करते हैं। अगर आप ये तीन कैंडलस्टिक देखते हो तो आप ये समझ लेना, ये तीन पैटर्न अगर आप देखते हो तो आप ये समझ लेना कि आप एक प्रो गैप के साथ डील कर रहे हो। तो ये स्ट्रॉन्ग, ये स्ट्रॉन्गर और ये स्ट्रॉन्गेस्ट, ये तीन कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं। उसी इसका उल्टा जो होता है वो बेयर कैंडल भी होते हैं, just opposite is the bear candle. तो वो आप तो समझ में आ जाएगा, बुल कैंडल अगर आपको दिखाई देने लग गया, राइट, अगर बुल पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है तो बेयर पैटर्न भी आपको, अब आप समझ, एक बार जस्ट इमेजिन करने की कोशिश करिए और इसका ठीक उल्टा जो है अपने आप अपनी कॉपी में ड्रॉ, ड्रॉ करने की कोशिश करिए। हम अभी बेयर कैंडल नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप खुद अपनी इमेजिनेशन के घोड़े को दौड़ाओ। आ, जो आपको प्रेजेंटेशन मिलेगी इसकी, उसमें हम आपको बेयर कैंडल के पैटर्न दे देंगे। प्रेजेंटेशन लेने के लिए आपको क्या करना है, प्रेजेंटेशन के लिए वीडियो आपको शेयर करनी होगी। बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, फेसबुक में, लिंक्डइन में, ट्विटर में, बहुत जगह आप हो, बहुत सारे stock market के ग्रुप में हो, बहुत जगह, बहुत सारे ऑफिस के ग्रुप में, बहुत सारे ग्रुप्स में आप हो। आपको क्या करना है ना, ये वीडियो आपको उन ग्रुप्स में शेयर कर देना है और फिर इस नंबर पे nine seven four eight one seven double three double three, इस नंबर पे आपको एक स्क्रीनशॉट भेज देना है कि ये लिखकर कि सर मैंने आपका वीडियो इस फलान ग्रुप में शेयर कर दिया है। तो तुरंत हमारा बंदा जो इस नंबर को लेके बैठा रहता है आपको या तो प्रेजेंटेशन भेज देगा या वो लिंक भेज देगा जहां पर ये प्रेजेंटेशन होस्टेड है। तो फिर आप वो प्रेजेंटेशन को अपने पास रखिएगा अपने रेफरेंस के लिए, बार-बार देखिए, बार-बार सीखिए, शेयर करते रहिए। ओके, तो प्रेजेंटेशन में आपको इसका ऑपोजिट जो बेयर कैंडल्स हैं वो आपको प्रेजेंटेशन में मिल जाएगा। अभी फिलहाल आपको खुद को प्रैक्टिस करनी है। तो पहले हम आते हैं और हम पहले अब एक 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 करके हम उन बुल, बुल कैंडल्स को डिस्कस करते हैं। तो पहले हम आते हैं और बात करते हैं बुल सैश की। बुल सैश, इसे बुल सैश पैटर्न कहा जाता है। तो पैटर्न क्या होता है, ये पैटर्न को कहां पर पैटर्न देखिए, अगर आप लास्ट एपिसोड देखें तो हम लोगों ने बात की थी आपके साथ कि कौन सा पैटर्न कहां पर होना चाहिए, वो भी एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कैंडलस्टिक का। तो हर एक पैटर्न हर एक जगह काम नहीं आता, कौन सा पैटर्न पैटर्न किस जगह हो वहीं पर वो सस्ता है। तो यहाँ पर देखिए, the pattern is considered post down trend, मतलब कि ऐसे डाउन trend चल रहा है और यहाँ पर ये लास्ट जो है वो रेड कैंडल बनती है। तो आप इस, मेरे को, मैं तो सीधा एक ही चीज जानता हूं, मेरे को नाम से मतलब ही नहीं है, मेरे को सिर्फ साइकोलॉजी से मतलब है। तो ये लिटरेचर आप अपने आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिकली समझाता हूँ, मुझे उसमें ज़्यादा मजा आता है कि प्रैक्टिकली आपको समझाऊं कि हुआ क्या है। तो यहाँ पर देखिए डाउन trend चल रही थी और ये जो लास्ट कैंडल है एक बड़ा रेड कैंडल बनता है, ये ऐसा बड़ा रेड कैंडल बनता है। तो बेयर्स है ना बड़े खुश होते हैं, ये जैसे सेशन बंद होता है ना बेयर्स बड़े खुश होते हैं कि यार आज हम लोगों ने बाजी मार ली, ये गेम हमारा है, मैदान हमारा है। दूसरे दिन बुल्स जब आते हैं ना रात को एकदम तैयारी करके रेडी होते, बोलते हैं सुबह जो है ना अपने को बेयर्स की बैंड बजानी। तो वो क्या करते हैं ना, प्राइस को ऊपर खोलते हैं यहां पर। तो यहां पर खोलते हैं, प्राइस कहां खुलेगी, प्राइस ऊपर खुलेगी। तो प्राइस को वो ना समवेयर यहां खोलते हैं, ये होता है ओपन, और ये जो है ये है पिछले दिन का क्लोज। अब ये जब ओपन होता है तो यहां पर देखिए किसके साथ ओपन हुआ, ये हुआ प्रो गैप के साथ ओपन हुआ। जो ये बेयर होता है ना वो डर जाता है, वो सोचता है कि यार ये प्रो गैप हो गया, इसका मतलब जो प्रोज बैठे हैं अब वो हो सकता है कि trend को छोड़े नहीं, यहां से trend को ऊपर लेके जाए। फिर यहां से शुरू होती है बाइंग पूरे दिन, और प्राइस जो है वो ऐसे कैंडल को ले जाकर ऊपर की तरफ बंद करती है, ऑलमोस्ट इस कैंडल के ऊपर बंद होता है क्लोज, और ये बन जाता है bull sash candle. Bull sash candle बहुत स्ट्रांग पैटर्न है, और खासकर अगर डाउन trend के बाद आए। और ये रेड कैंडल जितना बड़ा होगा उतना ही मजेदार होगा रिवर्सल। भाई जितने बड़े ओपोनेंट को आप पीटोगे खुशी उतनी ज्यादा होती है। तो अगर ये बड़ा कैंडल हो और उसके बाद ऐसा pro gap bull sash candle बने तो उसकी मजा ही अलग है। तो मैंने बोला ना कि अपने को पैटर्न के नाम से कोई मतलब नहीं है, अपने को सिर्फ समझना है साइकोलॉजी कि हुआ क्या उस दिन। यहां बेयर्स पूरे स्ट्रांग थे, पूरे स्ट्रेंथ में थे, दूसरे दिन प्रो गैप होता है, बेयर्स डर जाते हैं, और फिर यहां पर क्या है बाइंग आना शुरू होती है। जब बाइंग आना शुरू होती है तो ये जो बंदा जो यहां पर शॉर्ट किया है, यहां शॉर्ट किया है, यहां शॉर्ट किया है, वो क्या करेगा, वो भी कुछ प्रॉफिट बुक करेगा, तो वो भी यहां पर अपने शॉर्ट को कवर करना शुरू कर देता है। तो शॉर्ट कवरिंग और बाइंग दोनों आती है और प्राइस को स्ट्रांगली ऊपर ले जाती है, एंड then ये बनता है bull sash candle. Strong pattern है, स्ट्रॉन्ग पैटर्न। यहां देखिए, और ये सब चार्ट्स फ्रेंड्स सब आपको मिलेंगे, अपने पास रखिए, समझिए, बहुत सही है। देखिए बहुत स्ट्रॉन्ग trend नीचे की तरफ जा रही है, एकदम स्ट्रॉन्ग trend नीचे की तरफ जा रही है। बेयर्स बहुत खुश है, यहां से जो शॉर्टिंग कर रहे हैं ना बहुत खुश है। फाइनली जो है यहां पर वो एक दिन पहले नेगेटिव जो है बंद करते हैं market को। दूसरा दिन क्या होता है देखिए फ्रेंड्स, यहां प्रो गैप आता है, ओपन जो है पिछले दिन के क्लोज से बहुत ऊपर और बाइंग शुरू हो जाती है। जब बाइंग शुरू हो जाएगी ना, जो शॉर्ट करने वाले जिसने यहां शॉर्ट किया है, यहां शॉर्ट किया है या यहां शॉर्ट किया है, वो क्या करेंगे, वो भी अपना प्रॉफिट बुक करेंगे, बायर्स भी आएंगे और then finally price जो है यहां से एडवांस होना शुरू होती है और एक अच्छा रैली हम लोगों को मिल जाता है, एक अच्छा शॉर्ट कवरिंग रैली जो भी बोलिए हम लोगों को मूव मिल जाती है, एक ट्रेडेबल रैली मिल जाती है। This is called bull sash pattern. एक साइजेबल डाउन मूव के बाद आना चाहिए, बेयर्स सरप्राइज होने चाहिए, बेयर्स डर जाने चाहिए, तभी इसका रेलेवेंस है, है स्ट्रॉन्ग रेलेवेंस। यहां देखिए सेम बहुत सारे चार्ट्स फ्रेंड्स आपके लिए कि आपको क्लैरिटी आए और आपको समझ में आए। बहुत सारे चार्ट्स देखिए, ये यहां पर डाउन मूव के बाद राइट, ये बेयर कैंडल और उसके बाद ये देखिए बुल कैंडल, प्रो गैप हुआ कि नहीं हुआ, राइट, प्रो गैप हुआ and then the move strong pattern. ये क्या है, ये है बेयर सैश। अब देखिए आपको बेयर सैश का मैंने एग्जांपल दे दिया। तो प्राइजेस मूव यहां से ऊपर की तरफ होती है, राइट, ऊपर क्लोज होती है। ये दो कैंडल, ये वाले दो कैंडल है बेयर सैश, ऊपर ही क्लोज होती है। दूसरे दिन यहां पर देखिए प्रो गैप होता है, ये क्लोज है इसका, बुल्स का क्लोज ये है और ये जो बेयर्स की ओपन है, और ओपन होते ही प्राइस जो नीचे जाना शुरू हो गई। पहले तो गैप डाउन ओपन हुई, ये क्लोज और इसके बीच में जो गैप है ये है pro gap, gap down open हुई, पूरे दिन सेलिंग रही and then finally price turns down. तो भाई जिसने लेट बाय किया है वो तो वो भी बेचेगा, नए सेलर्स भी आएंगे तो the price will go down. तो ये है एग्जाम्पल बेयर सैश का। देखिए जैसे मैंने अभी आपके साथ, मैं आपके साथ जैसे अभी बात कर रहा था और आप, आपको कह रहा था कि आ, हमारे जो पेड कोर्सेज में क्या अलग है। देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ हमारे जो जिन्होंने हमारे पेड कोर्सेज लिए हैं उनके कुछ रिजल्ट्स हैं जो कि आ, आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं कि क्या फ़ायदा अलग से आपको मिलेगा। और ये सब, ये सब जो लाइव स्ट्रीम है ना, ये हमारे जो मेरे ट्रेड्स हैं जो मैं जनरली उनके साथ शेयर करता हूँ कि देखो ये भैया ये ट्रेड मैंने बनाया। यहाँ पर आप देख सकते हो कि किस तरह से लोगों को फ़ायदा हो रहा है। इन्होंने ये हमारे एक, अ, हमारे पुराने मेंबर हैं, अ, इन्होंने लिखा है कि, अ, लास्ट 20 दिन में, मतलब अप्रैल महीना का परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है, 76 लैक्स का इनको प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि एक एक स्टॉक में, लाइक अनंतराज में 11 लैक्स और उसके बाद कोचिन शिपयार्ड में 9 लाख 20,000, लूमैक्स में 7 लैक्स, और ये मैंगलोर केमिकल्स में नाइन लाख एटी थाउजेंड। इस तरह से लोगों को जो फ़ायदा हुआ है, राइट। एक ही जैसे कि ये नाइन्टी सेवन थाउजेंड। तो लास्ट मंथ में जिन्होंने जो हमारे साथ पहले से जुड़े थे, ये देखिए ये करीबन सेवेंटी एटी थाउजेंड है, ये करीबन देखिए सिक्सटी टू थाउजेंड है। तो जो हमारे हमारे साथ एक डेढ़ महीने से, दो महीने से, तीन महीने से जुड़े हुए हैं, उन, उनकी तो पूरी वसूलियत हो गई फीस की, राइट। क्योंकि मार्केट लास्ट मंथ इतना अच्छा था, हम लोगों ने एक मौका भी नहीं छोड़ा। तो द थिंग इज दिस, अगर आप मेहनत करोगे तो आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा, ओके। तो ये ये हमारा master trader program है, ये हमारा प्लेटफॉर्म है स्टॉक क्लब, जिसके थ्रू हम अपना master trader program डिलीवर करते हैं। हंड्रेड आवर्स का प्रोग्राम है सर, हंड्रेड आवर्स का लर्निंग प्रोग्राम है, जिसमें तीन तरह की स्ट्रेटेजीज होती है। पहला स्ट्रेटेजी होता है जहां पर आप वीकली चार्ट पे ट्रेड करते हो, जितनी एक्टिव आप नहीं हो, वीकली चार्ट पे ट्रेड कर रहे हो, जहां पर हंड्रेड परसेंट प्लस मूव जो होती है वो हमारा पकड़ने का इंटेंशन होता है। दूसरा जो होता है वो डेली चार्ट पे ट्रेड होता है, जहां पर हमारा मूव होता है बीस परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट तक का मूव पकड़े, ये हंड्रेड से थ्री हंड्रेड परसेंट तक का मूव पकड़ने की हम कोशिश करते हैं लॉन्गर टाइम फ्रेम चार्ट पे। और एक अभी हम लोगों ने नया शुरू किया है जिसे हम कहते हैं master blaster setup, master blaster setup, जो कि तीन से पाँच दिन के अंदर between three to five days हम लोगों का पाँच से बीस परसेंट की मूव को कैच करने का इंटेंशन होता है। तो ये आप जब हमारे प्रोग्राम को लेते हो तो हम आपको अपने इस प्लेटफॉर्म पे ऑनबोर्ड करते हैं और आपको ये सारी सुविधाएं, मतलब सारे स्कैनर्स हमारे हम आपको देते हैं, आपके साथ लाइव मीटिंग होती है, आपके साथ एनालिसिस शेयर होती है, आपके साथ आ, आ, बहुत सारे रिवीजन कैप्सूल्स होते हैं। तो ये आपको हमारे प्लेटफॉर्म पे मिलता है अगर आप हमारा मेंटरशिप ज्वाइन करते हो, राइट। और उसके बाद अभी हम लोगों ने अपने मेंटरशिप में अपना खुद का चार्टिंग प्लेटफॉर्म भी इंटीग्रेट कर दिया है और ये चार्टिंग प्लेटफॉर्म बहुत एडवांस चार्टिंग प्लेटफॉर्म है। तो यहाँ पर राइट साइड में जब आप आप देख सकते हो कि कौन कौन से सिग्नल इस चार्ट पे बन रहे हैं, वो राइट साइड पे आ जाता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है। तो ये हमारे चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे भी हम लोगों ने नया इंटीग्रेशन किया है, होपफुली ये काम आएगा और बहुत लोगों को काम भी आ रहा है। सेकेंडली हमारे कुछ शॉर्ट प्रोग्राम्स भी है, जैसे कि ऑप्शन वाला प्रोग्राम बहुत बहुत सारे लोग ले रहे हैं और साथ में ये आरएसआई मास्टरी प्रोग्राम भी बहुत लोग ले रहे हैं। तो बहुत लोग ऑप्शन और आरएसआई के प्रोग्राम्स को ले रहे हैं। तो अगर आप इच्छुक है अपनी एग्जिस्टिंग स्किल को अपस्किल करने के लिए तो आप ये दो प्रोग्राम और या ये हमारा जैसे प्राइस एक्शन के ऊपर प्रोग्राम है, प्राइस एक्शन भी बहुत फेमस प्रोग्राम रहा हम लोगों का और इंटरडे के ऊपर प्रोग्राम है, तो आप चाहो तो ये भी ले सकते हो। उसके बाद अगर आप डिसाइड करते हो कि आपको master trader में अपग्रेड करना है, एक महीने के अंदर अगर आप डिसाइड करते हो तो हम आपको आपकी फीस जो आपने उसमें पेमेंट की है वो हम एडजस्ट कर देंगे। तो नेक्स्ट कैंडल स्टिक की तरफ चलते हैं जो कि है सेपरेटिंग लाइन। अब ये सेपरेटिंग लाइन क्या होता है फ्रेंड्स, इसको भी ध्यान से समझिए और बहुत मजेदार चीज है, आपको इसको भी समझिए।
मैं आपको यहाँ पर बना के दिखाता हूं, उसमें ज्यादा मजा है। समझिए trend नीचे की तरफ जा रही है और लास्ट में एक हमें बेरिश कैंडल मिलता है, राइट। यहाँ पर लास्ट में ये बेरिश कैंडल मिलता है और ये बेरिश कैंडल का क्लोज यहाँ पर है ना, ये क्लोज यहाँ पर है। तो यहाँ पर बेयर एकदम खुश हो जाते हैं कि भाई अपना बोलबाला बना रहा market में और हम लोगों को जैसे market पुश करनी थी हम लोगों ने पुश किया। अचानक में सेकंड सेशन में क्या होता है, बुल्स आते हैं और देखिए यहां पर ये जो लास्ट, लास्ट डे जहां ये कैंडल ओपन हुआ था, ये बेरिश कैंडल जहां ओपन हुआ था उसके ऊपर ये बुल्स अपने कैंडल को ओपन करते हैं। इनकी ओपन यहां होती है और ये पूरे दिन बाइंग आते हैं और ये प्राइस को ऊपर लेके जाती है। अब आप एक चीज देखो, समझने की कोशिश करो, ये क्या है। सबसे पहले प्रो गैप, इसका क्लोज यहां, इसकी ओपन यहां, इतना बड़ा गैप, इतना बड़ा गैप यहां क्रिएट हुआ market में, ये प्रो गैप क्रिएट हुआ है। और बुल्स ने तो इस कैंडल के घर के अंदर झांका भी नहीं, तुम्हारे दहलीज से ही तुम्हें टान के ले गए एकदम पीट पीट के, पीट पीट के, मार मार के कि जाओ बेटा घर में घुसे रहो, घर के बाहर मत निकलना, ऐसा कहा इन्होंने। बुल्स आए और तुम्हारे घर के बाहर आके कह रहे हैं कि घर के अंदर रहना, घर से बाहर निकलने की जरूरत मत करना। एंड then this is बड़ा मूव, स्ट्रॉन्ग। अब वही देखिए सारे कैंडल पैटर्न में आप देखो, यहां पर नीचे देखो क्या हुआ, सेम वही, ये देखिए यहां पर जहां इसका ओपन हुआ था, जहां ये बेयर कैंडल ओपन हुआ था, वहीं पर ये बुल कैंडल भी ओपन होता है और उसके बाद पूरे दिन देखिए मूव। और ये है प्रो गैप भैया, ये pro gap, this is called separating lines. बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न है, बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न, और ये प्रो गैप के साथ है। नेक्स्ट देखिए यहां पर भी वही सेम टाइप ऑफ मूव, एकदम स्ट्रॉन्ग डाउन trend चल रहा है। आप देखो डाउन trend एकदम स्ट्रॉन्ग चल रहा है और बेयर एकदम खुश, सेलर एकदम खुश, सेलर सोच रहे हैं कि वाह आज तो हमारी लॉटरी लग गई, एकदम खुश। और यहां पर देखिए दूसरे दिन क्या होता है, दूसरे दिन यहां पर आप देखिए और यहां पर देखिए, इसके घर के बाहर आके उसे बोल रहा है कि अंदर ही जाए भाई, बाहर आने की कोशिश भी मत करना। एंड then यहां से प्राइस ये ऊपर ले जाता है। This is called separating lines, separating lines. देखिए यहां पर आपको समझ में आएगा, this is, और ये देखिए this is one of the best pattern. अगर आपको इस तरह का पैटर्न मिले सेपरेटिंग लाइन में तो ये one of the best pattern. यहां पर पहले दिन ही बुल्स अपनी झलक दिखा देती है, यहां से नीचे आता है और यहां पर देखिए ये हैमर बन रहा है, हैमर के बारे में हमने पढ़ा है। और यहां पर देखिए क्लोज जो है वो ओपन से नीचे है, इसीलिए रेड है, लेकिन दूसरे दिन जो है वो सेपरेटिंग लाइन भी बन रहा है, सेपरेटिंग लाइन एकदम, इसका ओपन और इसका ओपन दोनों का ओपन बराबर, ये ओपन यहां ओपन हुआ और ग्रीन वाला ओपन दोनों बराबर, ये ओपन और ये ओपन दोनों बराबर, भाई भाई।
सेपरेटिंग लाइंस बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न है। और ये जो है इसी को प्रो गैप बोला जाता है। This is called pro gap, this is called pro gap. ये बेरिश प्रो गैप, राइट। जैसे कि हम सिर्फ बुलिश कैंडल की बात कर रहे हैं, आपके साथ बेरिश कैंडल को भी डिस्कस कर रहे हैं। ये है बेरिश प्रो गैप। तो प्राइस एकदम ऊपर जा रही है, बुल्स एकदम खुश, और फाइनली यहां पर देखिए क्या होता है भाई। इसका जो, इसका जो ओपन है, बुल का जो ओपन है और बेयर का जो ओपन है, दोनों बराबर। और उसके बाद बेरिश कैंडल जो है वो ओपन से नीचे बंद होती है और उसके बाद फाइनली द सेलिंग आती है। और यहां पर जो मानसिकता है, यहां पर जो साइकोलॉजी है, वो एकदम सेम है, एकदम सेम है। अचानक में बुल्स डरने लग जाते हैं, अपनी एग्जिस्टिंग पोजीशंस को बेचते हैं। जब, जब सेलिंग शुरू होती है तो जो प्रो सेलर्स होते हैं वो भी आ जाते हैं, यहां पर एक्स्ट्रा सेलिंग प्रेशर पड़ता है और प्राइस जो है धड़ाके से नीचे जाती है। This is called pro gap, this is called separating lines. तो हम लोगों ने बेयर सैश, बुल सैश देखा, हम लोगों ने सेपरेटिंग लाइन देखा, दोनों प्रो गैप के एग्जाम्पल्स हैं, दोनों प्रो गैप के एग्जाम्पल्स हैं। यहां पर देखिए सेम एक और प्रो गैप का एग्जाम्पल। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि प्रेजेंटेशन अगर आप रखोगे तो आपको फायदा होगा। और प्रेजेंटेशन आपको कब मिलेगी? जब आप ये वीडियो शेयर करोगे। नेक्स्ट देखिए bull kicker. अब ये किकर पैटर्न के ऊपर एक एक्सक्लूसिव वीडियो हम लोगों ने बना रखा है, लेकिन फिर भी यहां पर देखिए बहुत किकर पैटर्न के पीछे की मानसिकता को समझिए, किकर पैटर्न के पीछे की साइकोलॉजी को समझिए। तो यहां पर जो डाउन ट्रेंड चल रहा है और यहां पर एक बेयर कैंडल बनता है, राइट, यहां एक बेयर कैंडल बनता है, तो यहां जो बेयर्स होते हैं वो खुश हो जाते हैं। अभी नेक्स्ट दिन क्या होता है, नेक्स्ट दिन ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है इसके ओपन के ऊपर खुलता है, इसके ओपन के ऊपर ओपन होता है। इसका ओपन ये था, इसका ओपन ये था, ये यहां पर होता है गैप। ये तो नॉर्मल विंडो और साथ में ये प्रो गैप वाला विंडो, दोनों विंडो दो तरह के गैप है, राइट। तो जो बॉक्सिंग में होता है ना, बॉक्सिंग में जिसे डबल पंच बोलते हैं, एक ऐसे नीचे से पंच मारा जाता है और जैसे ही वो सामने वाला बॉक्सर ऐसे मुंह ऊपर करता है उसको एक ऐसे राइट से एक और पंच मारा जाता है, तो वो चिट हो जाता है, लाइक दिस वन एंड टू। तो ये होता है डबल पंच, ये वही है भैया, पहले तो प्रो गैप फिर ले नॉर्मल विंडो, जा बेयर्स को बोला जा घर वापसी। तो ये है डबल वैमी, डबल पिटाई। This is called kicker, bullish kicker. तो बहुत जल्दी और एक बहुत बड़ा चेंज आया है, सेंटीमेंट में चेंज आया है, किस वजह से आया है, क्या आया है, वी डोंट केयर, लेकिन प्राइस एक्शन में बता रही है कुछ ना कुछ चेंज आया है, इसका फायदा हमें उठाना है। प्राइस को समझिए, प्राइस के पीछे क्या चल रहा है समझिए, भूल जाइए लिटरेचर, भूल जाइए नाम, भूल जाइए सब कुछ, सिर्फ try to understand what the market is trying to tell you. एक बार इसकी जुबानी आप समझ जाओ ना तो आपको जिंदगी में और कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये चीज याद रखिएगा।
यहाँ पर देखिए किकर, दो दो गैप, एक तो प्रो गैप, दूसरा नॉर्मल गैप। उसके बाद देखिए प्राइस, बहुत स्ट्रांग मूव होती है किकर की। और अभी हम, मैंने जो आपको तीन कैंडल्स दिखाए, तीनों में देखिए प्रो गैप जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है, इसीलिए मैंने बोला स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गर स्ट्रॉन्गेस्ट। तीनों में प्रो गैप की जो साइज है वो धीरे धीरे बढ़ जाती है। Look at this kicker, bullish kicker. Psychology आपको समझा दिया, डाउन ट्रेंड है, बेयर कैंडल, दोनों गैप आए, प्रो गैप आ रहे हैं, साथ में ये जो है नॉर्मल गैप आ रहा है, प्रो गैप आ रहा है, नॉर्मल गैप आ रहा है, विंडो एंड प्रो गैप दोनों आ रहा है, डबल वैमी, डबल पंच। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है candlesticks फ्रेंड्स, अगर आप इसको ठीक तरह से समझो, अगर आप ठीक सोर्स से इसको सीख लो। और मैं आपको गारंटी, जैसे मैंने आपको कहा गारंटी मैं आपको लिख के दे रहा हूं, कहीं पर भी आप लिख लो। अभी ये चौथा एपिसोड है, इसके बाद एक और एपिसोड आएगा, पांचवा एपिसोड। अगर आप ये पांच एपिसोड देख लेते हो candlesticks की, तो आपको इससे बेहतर कैंडलस्टिक का वीडियो, इससे बेहतर कैंडलस्टिक की लर्निंग कोई भी नहीं देगा, खासकर फ्री में तो नहीं देगा। पेड में हो सकता है मिल जाए कहीं पर, फ्री में नहीं मिलेगा, यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। उसके बाद यहां पर देखिए ये बेरिश किकर। अब आप इतने समझदार तो हो गए हो, पिछले चार पांच एपिसोड में हम लोगों ने सिर्फ जो है कैंडल्स के बारे में बात किया, अब आप इतने समझदार हो गए हो कि आपको पैटर्न समझ में आने लग गए। प्रो गैप कॉन्सेप्ट, ये नया कॉन्सेप्ट है सर, नया कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन कैंडलस्टिक के साथ एप्लीकेशन जो है मेरे ख्याल से आप बहुत लोगों के लिए नई चीज होगी प्रो गैप। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर वापस बेरिश किकर, बहुत सारे एग्जाम्पल मैं इसीलिए चार्ट पे लेके आता हूं कि ऐसा नहीं लगे कि भाई थ्योरी में ड्राइंग बना दिया और उसके बाद ये प्रो गैप। अब एक बहुत ही गंभीर सवाल, क्या आप इस तरह के स्ट्रॉन्ग पैटर्न को देखकर आउटराइट ट्रेड करने के लिए जंप करोगे? बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है ये। Would you outright jump on these setups? क्या डायरेक्टली आप इन पैटर्न्स को ट्रेड करने के लिए जंप करोगे? आइए देखते हैं।
दस परसेंट का रिस्क। अगर ये कैंडल पे आप ट्रेड लेते हो तो आपका रिस्क जो है, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस है, यहाँ पर आपकी एंट्री है और आपका रिस्क जो है टेन परसेंट का रिस्क है, दस परसेंट का रिस्क। लोगे लोगे तो भैया आप फिर या तो आप कुबेर पुत्र हो या कुबेर पुत्री हो कि आपको कोई किसी चीज़ की कोई चिंता नहीं है, धन ही धन है आपके पास, राइट। भाई हमारी तो हिम्मत नहीं होती दस परसेंट रिस्क एक ट्रेड पे लेने की। नेक्स्ट, ये देखिए दस परसेंट का स्टॉप लॉस, वही सब pro gaps है। Pro gaps में भी अगर आप दस परसेंट का दस परसेंट का स्टॉप लॉस लेंगे, दस परसेंट का स्टॉप लॉस बताइए, ten percent stop loss feasible ही नहीं है, फीजिबल भी नहीं है। अगर, अगर कोई भी अगर आपको ये रिकमेंडेशन दे रहा है कि दस परसेंट का स्टॉप लॉस लेके ट्रेड कर लो, चप्पल उठा के उसको मारिए आज। दस परसेंट का स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड नहीं होता है सर। दस परसेंट का स्टॉप लॉस, दस ट्रेड आपके गलत, आपका कैपिटल साफ। दस परसेंट पे स्टॉप लॉस पे ट्रेड नहीं होता है, इस चीज़ का याद रखिएगा। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बोल के कुछ होता है, कैपिटल पोजीशन साइजिंग कुछ होती है, कैपिटल मैनेजमेंट कुछ होता है। तो, तो सर अब इसको आप बोल रहे हो कि नहीं लेना, ले, तो प्रो गैप तो सारे ही कैंडल ऐसे बनेंगे बड़े बड़े, ऑफकोर्स प्रो गैप सारे कैंडल ऐसे ही बड़े बड़े बनेंगे। तो सर कोई तरीका तो बताइए, तो फिर क्या फायदा हुआ प्रो गैप पढ़ के, आपका ज्ञान सुन रहे हैं, आपका लेक्चर सुन रहे हैं पिछले पैंतालीस मिनट से, अब आप लास्ट में आके बोल रहे हो ट्रेड मत करना, तो प्रो गैप का फायदा क्या हो? सिर्फ उसको पहचानने के लिए फोटो खींच के दीवार पे लगा ले, प्रो गैप है, प्रो गैप है, मैंने प्रो गैप पहचान लिया, पद्म भूषण मुझे मिलना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं है। ट्रेड कर सकते हैं, ट्रेड करने का तरीका है। क्या तरीका है? आप जिस टाइम फ्रेम पे आपने प्रो गैप पहचाना, तो जैसे ये जो चार्ट है वो है वीकली टाइम फ्रेम पे, तो वीकली टाइम फ्रेम पे मैंने यहां पर आदित्य बिरला फैशन में, आदित्य बिरला फैशन में वीकली टाइम फ्रेम पे एक बुलिश प्रो गैप वाला कैंडल पहचान लिया। अब मुझे क्या करना है, मुझे इसे डेली टाइम फ्रेम पे कन्वर्ट कर देना है। तो देखिए ये जो हाईलाइटेड पोर्शन है ना, ये वो प्रो गैप वाला कैंडल है वीकली चार्ट पे। तो डेली चार्ट पे जब मैंने इसको कन्वर्ट किया तो यहां पर अब मैं क्या करूंगा, डेली चार्ट पे मैं रिट्रेसमेंट का वेट करूंगा। तो डेली चार्ट पे अगर ये रिट्रेस आने वाले समय पे ये कैंडल रिट्रेस होती है तो ये जो स्टॉप लॉस है वो करीबन चार परसेंट का स्टॉप लॉस होता है। और उसके बाद आप इसको टाइम करो, एक टाइम फ्रेम नीचे आ जाओ और रिट्रेसमेंट का वेट करो। फिर कोई भी सपोर्ट का चीज आप यूज करते हो, चाहे आप फिब, फिब यूज करते हो, चाहे आप एम ए यूज करते हो, चाहे आप पिवट पॉइंट्स यूज करते हो, कुछ भी यूज करते हो, जो आपकी मर्जी यूज करके अपनी एंट्री को टाइम करो।
ये तरीका है प्रो गैप को ट्रेड करने का। ये तरीका है वो बड़े-बड़े जो कैंडल होते हैं, स्ट्रॉन्ग बाहुबली कैंडल, उनको ट्रेड करने का। बुलिश और बेरिश दोनों यही तरीका है। You have to wait for a pull back. तो कोई भी चीज समझने का और करने का तरीका अलग होता है, मजा अलग होता है इसको सीखने का। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज का ये एपिसोड खत्म करते हैं। आप मास्टरी लेवल का नेक्स्ट एपिसोड हम अगले हफ्ते लेके आएंगे। जैसे मैंने कहा कि मास्टरी लेवल थोड़ा सा बड़ा होगा, तो इसका नेक्स्ट एपिसोड हम नेक्स्ट वीक लेके आएंगे। तब तक के लिए keep pointing, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत, स्टे सेफ।